प्यारे विद्यार्थियों, हिंदी कालांश में आपका स्वागत है। कक्षा आठवीं में हिंदी कालांश में आज हम पढ़ेंगे व्याकरण। व्याकरण के अंतर्गत आज हम देखेंगे संधि। तो संधि क्या होती है, इसके कितने भेद होते हैं, जानते हैं संधि को सविस्तार। देखिए, सबसे पहले आपको चित्र में क्या दिखाई दे रहा है। यह एक छात्रावास का चित्र है। अब ये छात्रावास शब्द कैसे बना, है ना, शब्दों की रचना हिंदी में कैसे होती है हम पहले देख चुके हैं। संधि के अंतर्गत हम किस प्रकार से शब्दों की रचना करते हैं आज देखते हैं। तो देखिए, छात्रावास शब्द की रचना कैसे हुई है, कैसे बना है ये शब्द। छात्र धन आवास से ये शब्द मिला है, शब्द बना है छात्रावास। पहला शब्द है हमारा छात्र, तो पहले शब्द का अंतिम वर्ण और दूसरा शब्द है हमारा आवास, दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण। तो अ और आ के मेल से बना आ, और इस प्रकार छात्र धन आवास से मिलकर बन गया नया शब्द छात्रावास। अगला उदाहरण देखिए, यह हमें क्या दिखाई दे रहा है? हिमालय। हिमालय इस शब्द की रचना कैसे हुई है? हिम धन आलय, हिमालय। कैसे बना हिमालय शब्द? पहले शब्द हिम का अंतिम वर्ण है अ और दूसरे शब्द आलय का पहला वर्ण है आ, तो अ और आ के मिलान से होता है आ, तो हिम धन आलय से बना हिमालय। अब देखिए कुछ अन्य उदाहरण मैं आपके सामने रखती हूँ। धर्म, धर्म धन अर्थ बराबर धर्मार्थ। यहाँ पर अ और अ के मेल से बन रहा है आ, तो धर्म धन अर्थ बराबर धर्मार्थ हुआ। आगे देखिए, परम धन आनंद बराबर परमानंद। यहाँ पे क्या हो रहा है? पहला वर्ण है पर, पहला शब्द है परम, इसका अंतिम वर्ण अ और दूसरा शब्द है आनंद, आनंद का पहला वर्ण है आ, दोनों के मिलान से बना आ, तो परम धन आनंद से मिलकर बन गया परमानंद।
तो हम कह सकते हैं कि प्रथम शब्द के अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द के प्रथम वर्ण के मिलने से जो विकार या परिवर्तन होता है, उसी को हम क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। एक बार फिर से दोहराती हूँ मैं, क्या कह रही हूँ मैं कि प्रथम शब्द के अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द के प्रथम वर्ण के मिलने से जो विकार या परिवर्तन होता है, उसी को हम संधि कहते हैं। सामान्य रूप से संधि का अर्थ मेल होता है। मेल अर्थात जोड़ना। अब आगे बढ़ते हैं संधि विच्छेद की ओर। संधि विच्छेद क्या होता है? संधि के द्वारा बने शब्दों को अलग-अलग करना संधि विच्छेद कहलाता है। शब्दों की रचना हम जानते हैं कि दो या दो से अधिक शब्दों से क्या बन रहा है, एक नया शब्द बन रहा है जिसे हम संधि कह रहे हैं। दो शब्दों के मेल से दो वर्णों का मेल जहाँ हुआ तो वहाँ से एक नए शब्द की रचना हुई। अब बने हुए शब्द को पुनः उसके शब्दों में तोड़ना क्या कहलाता है? संधि विच्छेद कहलाता है। शब्द को, नए बने शब्द को पुनः जिन शब्दों से वह बना है उन शब्दों में तोड़ना संधि विच्छेद कहलाता है। जैसे उदाहरण से समझ लेते हैं, गिरीश। गिरीश को हम किस प्रकार से अलग कर सकते हैं? गिरी धन ईश। गिरीश जो शब्द है वो गिरी और ईश इन दो शब्दों से बना है। तो गिरीश शब्द को हम पुनः उस विभाजित करेंगे किसमें? गिरी और ईश में। इस प्रकार हम गिरीश का संधि विच्छेद करेंगे। गिरीश। उसी प्रकार धर्मात्मा, धर्मात्मा जो शब्द है उसे हम जिन शब्दों से वो मिलकर बना है उन शब्दों में विभाजित करेंगे। तो ये शब्द क्या है? धर्म, धन, आत्मा। तो ये इस प्रकार से धर्मात्मा बना है। तो संधि विच्छेद के समय हम जिस शब्दों से मिलकर शब्द बना होता है नया शब्द, उसे पुनः उन शब्दों में विभाजित करते हैं। तो धर्म, धन, आत्मा, धर्मात्मा का संधि विच्छेद होगा। अब बढ़ते हैं संधि के भेद की ओर। संधि के तीन भेद होते हैं। कौन-कौन से? स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। संधि के मुख्यतः तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। हम पढ़ेंगे स्वर संधि को विस्तार से। स्वर संधि क्या होती है?
स्वरों के मेल से होने वाला परिवर्तन स्वर संधि कहलाता है। नाम से ही स्पष्ट है, स्वर संधि अर्थात स्वरों का जब मेल होता है, उनके मेल से होने वाले परिवर्तन को, उनके मेल से उत्पन्न होने वाले विकार को स्वर संधि कहते हैं। जैसे इस उदाहरण में देखिए, हरि धन ईश बराबर हरीश। यह कैसे हुआ? ई और ई के विकार से, दोनों के मिलने से दीर्घ ई बना है। उसी प्रकार सूर्य धन अस्त बराबर सूर्यास्त। यहाँ पे क्या हुआ? अ और अ, पहले शब्द का अंतिम वर्ण अ और दूसरे शब्द का अंतिम वर्ण अ, दोनों के मिलने से हुआ आ और नया शब्द बना सूर्यास्त। तो स्वरों के मेल होने से परिवर्तन हुआ है, इसलिए यह हो गया स्वर संधि। अब स्वर संधि के भेद, स्वर संधि के कितने भेद हैं इन्हें हम पढ़ते हैं। स्वर संधि के पांच भेद होते हैं। पहला है दीर्घ संधि, दूसरा है गुण संधि, तीसरा है वृद्धि संधि, चौथा है यण संधि और पांचवा है अयादि संधि। एक बार मैं फिर से दोहरा देती हूँ। स्वर संधि के पांच भेद होते हैं: दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। बढ़ते हैं दीर्घ संधि की ओर। दीर्घ अर्थात बड़ा, ठीक है। तो हिंदी में स्वर दो प्रकार के होते हैं, जानते हैं हम। ह्रस्व, जिसे जिनके अंतर्गत क्या आते हैं अ, ई, उ, री, ठीक है। और दूसरा होता है दीर्घ। दीर्घ में क्या आते हैं? आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ, ठीक है। तो ये ह्रस्व और दीर्घ स्वर हो गए। अब दीर्घ संधि में होता क्या है? जब ह्रस्व या दीर्घ अ, ई, उ के बाद क्रमशः ह्रस्व या दीर्घ अ, ई, उ आए तो दोनों के मेल से क्रमशः दीर्घ आ, ई, उ हो जाता है। अर्थात जब ह्रस्व और दीर्घ अ, ई, उ का उन्हीं के ह्रस्व या दीर्घ से मिलान होता है तो उनके दीर्घ स्वर बन जाते हैं। उदाहरण से आपको और स्पष्ट हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए, राम धन अवतार। अब यहाँ पे पहले शब्द का अंतिम वर्ण है अ और यहाँ पर द्वितीय शब्द का पहला वर्ण है अ। अ और अ के मिलने से हो रहा है आ, ठीक है? तो रामधन अवतार हो जाएगा रामावतार। उसी प्रकार हिमधन आलय, यहाँ पर भी अ और आ के मिलने से बन रहा है आ, तो हिमधन आलय बराबर हिमालय। अगला उदाहरण देखिए, मायाधन अधीन, आ और अ, जब आ और अ मिल रहे हैं, रस्व और दीर्घ मिल रहे हैं तो दीर्घ बन रहा है। क्या बन रहा है शब्द? मायाधीन। उसी प्रकार विद्याधन आलय, किनका मिलान हो रहा है? आ और आ का, और दोनों के मिलने से आ बन रहा है, विद्यालय। ठीक है, तो यहाँ पे हमने देखा कि रस्व अ, रस्व और दीर्घ अ और आ के मिलान से क्या हो रहा है? दीर्घ आ बन रहा है। तो यह है दीर्घ संधि। अब देखिए ई के उदाहरण हम देख लेते हैं। कवि धन इच्छा, कविच्छा, यहाँ पर ई और ई का मिलान होने से दीर्घ ई बन रही है। हरिधन ईश, रस्व और दीर्घ ई के मिलान से दीर्घ ई बन रहा है, अर्थात हरीश हो रहा है। योगी धन इंद्र, योगिंद्र, यहाँ पर दीर्घ ई और ह्रस्व ई के मिलान से दीर्घ ई बनता है। नदी धन ईश, यहाँ पर जैसा कि आप जानते हैं दीर्घ संधि में क्या होगा, दोनों दीर्घ ई हैं तो इन दोनों के मिलने से दीर्घ ई बनेगा, नदीश हो जाएगा। तो ये हो गए हमारे ई से संबंधित उदाहरण दीर्घ संधि में। अब देखिए ऊ से संबंधित उदाहरण, गुरुधन उपदेश, क्या होगा? दीर्घ हो जाएगा गुरुपदेश। लघुधन ऊर्जा, लघुर्जा। वधुधन उत्सव, वधुत्सव। भूधन उष्मा, भूष्मा। अब बढ़ते हैं गुण संधि की ओर। जब अ या आ का मेल ई या ई से होता है तो उनके स्थान पर ए हो जाता है। उ या ऊ से होने पर ओ तथा री से मेल होने पर अर हो जाता है। यह है गुण संधि। गुण संधि में अ या आ का मेल अगर ई या दीर्घ ई से हो तो उनके स्थान पर ए हो जाता है। ठीक है, उ या दीर्घ उ से हो तो ओ हो जाता है और री से मेल हो तो अर हो जाता है। ठीक है, यह है गुण संधि। इसके उदाहरण देखिए। अ धन ई, यहाँ पर अ और ई के मेल से हो रहा है ए। किस प्रकार से देखिए, भारत धन इंदु बराबर भारतेंदु, अर्थात अ का ई से मेल होने पर ए हो गया, भारतेंदु हो गया। उसी प्रकार राजधन इंद्र में अ और ई के मिलान से हुआ ए, तो राजेंद्र। इसी प्रकार अ धन दीर्घ ई से होता है ए, तो सुरधन ईश यहाँ हो गया सुरेश, नरधन ईश हो गया नरेश। अन्य उदाहरण देख लेते हैं हम। आ धन ई बराबर ए, तो महाधन इंद्र का हो जाएगा आ और ई के मेल से महेंद्र। अ धन उ, इसका उदाहरण देखिए, अ और उ से ओ हो जाएगा तो किस प्रकार होगा, यहाँ अ और उ से हो जाएगा चंद्र धन उदय चंद्रोदय, ओ की मात्रा लग जाएगी द्र में। अ धन दीर्घ उ से भी ओ बनेगा तो समुद्र धन उर्मी, द्र में ओ की मात्रा हो जाएगी समुद्रोर्मी। आ धन उ से ओ होगा तो किस प्रकार होगा, महाधन उत्सव हो जाएगा महोत्सव। आ और दीर्घ उ, ओ का मेल देगा हमें, ओ में परिवर्तित हो जाएगा। गंगाधन उर्मी गंगोर्मी हो जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार आगे देखिए, अ धन री क्या हो जाता है, अर हो जाता है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, देवधन ऋषि देवर्षि, अर हो जाएगा देवर्षि। और आधन री बराबर अर, तो महाधन ऋषि बराबर महर्षि। तो यहाँ पर आज हमने देखा संधि में संधि के भेद, और उन भेदों में से आज हमने पढ़े कौन-कौन से, स्वर संधि। स्वर संधि के भी पांच भेद होते हैं, जिनमें से आज हमने दो भेद पढ़े। अगले भेदों के लिए हम अगले कालांश में फिर से मिलेंगे।